नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप आपका स्वागत है हमारे एक और वीडियो में इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे स्वप्न शास्त्र के अनुसार सपने में पानी को देखने का क्या आर्थ होता है यहां हम चर्चा करने वाले हैं सपने में बिविन तरीके से हम पानी को देखते हैं और उसका हम क्या अर्थ लगा सकते हैं वीडियो को अंतर तक देखिएगा हमारे चैनल को सब्सक्राइब आपने अगर नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए इस वीडियो को लाइक करिएगा और शेर करिएगा वीडियो में आगे हम आपको बताएंगे सपने में गंदा पानी यानि नाले का पानी देखने का क्या अर्थ होता है तो वीडियो को अंतक जरूर देखिएगा वैसे सपने में पानी देखना एक सुबसंकेत माना जाता है और यह धन से जुड़ा हुआ भी माना जाता है अगर आप सही अवस्ता में पानी को देखते हैं सपने में तो इसका मतलब है कि आपकी एक शाय पूरी होने वाली हैं आपको कोई धनलाब होने वाला है जीवन में आपको कोई नया अवसर प्राप्त होने वाला है, आप नवकरी करते हैं, व्यफसाय करते हैं, उसमें नए आयाम खुलेंगे क्या अर्थ होता है अगर आप सपने में समुद्र का पानी देखते हैं या समुद्र को देखते हैं सपने में समुद्र का पानी देखना या समुद्र का दर्शन करना बहुत ही सुभ नहीं माना जाता इसका ये अर्थ हो सकता है कि आपको कोई अपयस लोक अपमान का सामना करना पड़ सकता है तो कोशिश करें कि अपने वाणी पर सयम रखें यानि बोलते वक्त ध्यान से बात करें आपके कही होई कोई बात आपके लिए अनावस्यक जगडा या जंजट ला सकती है हाला कि ऐसा भी माना जाता है कि समुद्र दर्शन आपको धनला भी करा सकता है होई दूसरी ओर सपने में नदी का पानी देखना या सपने में नदी का पानी पीते हुए देखना सपने में नदी का पानी देखना बहुत ही सुब माना जाता है इसका आर्थ है कि आपको एक जल्दी ही सुब समाचार मिलने वाला है आपके एक्षाएं पूरी होंगी लब्बे समय से चल रहे प्रयास में सफलता मिलेगी नए आउसर खुलेंगे वही सपने में कुए का पानी देखने का अर्थी होता है कि जल्दी ही आपको धन की प्राप्ति होने वाली है और कोई एक सुबसमाचार आपको मिलने वाला है सपने में बारिस होते देखना या बारिस का पानी देखना बारिस में भीकते हुए देखना यह भी काफी सुब माना जाता है और इसका आर्थी यह है कि आपको जल्दी ही कोई सुबसमाचार मिलने वाला है कि वहीं कभी कभी सपने में हम यह देखते हैं कि बाढ़ा हुई है किसी कारण बस हम बाढ़ में फस गए हैं या बाढ़ का पानी आप दीख रहे हैं ऐसा सपना सुब नहीं होता इसका अर्थ यह है कि जल्द ही आपको कोई न कोई असुब समाचार मिलने वाला है तो आपको थोड़ा सा सायम वरतना चाहिए अब बात करते हैं कि अगर सपने में आप पानी देखते हैं जो साफ है किसी भी चीज का पानी हो जो साफ पानी आप देखते हैं तो ऐसे सपने बहुत ही सुभ होते हैं आपके व्यापार व्यावसाय में कोई नया आउसर आपको प्राप्त होने वाला है अगर आप पढ़ाई लिखाई करते हैं विद्यार्थी हो तो सिक्षा में सफलता मिलेगी सपने में जरने का पानी या किसी उचे स्थान से गिरते हुए पानी को देखना सुब नहीं माला जाता है आपको लोक अप्मान या पेस का सामना करना पड़ सकता है साथी साथ अगर आपको किसी तरह की बीमारी हो तो उस बीमारी में भी विद्धी हो सकती है अब बात करते हैं कि सपने में गंदा पानी, यानि नाले का पानी, या इस तरह की किसी बद्बुदार पानी को देखने का क्या अर्थ होता है तो दोस्तों ऐसा सपना सुबह नहीं होता, इसका अर्थ ये है कि आपके जिन्दगी में कोई न कोई मुश्किल आने वाली है अगर आप नौकरी व्यवसाय करते हैं तो उसमें भी आपको परिशानी का सामना करना पड़ सकता है तो गंदा पानी देखना अशुब माना जाता है अगर आप ऐसा सपना देखें तो उसके लिए कोई न कोई उपाय जरूर कर लें उसी प्रकार अगर आप सपने में गरम पानी देखते हैं गरम पानी से आप जल गए आप कैसे भी आपको ये पता चलता है कि पानी गरम है तो इसका अर्थ ये होता है कि आपके जीवन में कोई न कोई मुसीवत आने वाली है तो आपको सचे तरह ना चाहिए तो ये बाते रही सपने में पानी देखने का क्या अर्थ होता है आप हमें कमेंट में जरूर लिखेगा कि क्या आप सपने में कभी पानी देखे हैं किस तरह का पानी आप देखे हैं सपने में बहुत से लोग अपने को डूपते हुए देखते हैं सपने में अपने आपको डूपते हुए देखना अच्छा नहीं माना जाता इसका आर्थी यह हो सकता है कि आपको किसी कठनाई का सामना करना पड़ सकता है आप किसी दुविधा से घिरे हुए हैं, आपका मन असान्त रहता है, उसके कारण ही इस तरह के सपने आपको आ रहे हैं तो इसका भी कोई न कोई उपाय करने की आपको जरूरत है दोस्तों बहुत से लोग मुझसे प्रस्ण पूछते हैं, इसलिए मैं ये बात भी आपको बता देना चाहता हूँ कि ये जरूरी नहीं कि आपने जो भी सपना देखा, उन सभी का कोई न कोई अर्थ हो कभी कभी सपने अनायासी आ जाते हैं, उनका कोई अर्थ निकालने की जुड़त नहीं है लेकिन कभी कभी उनका कोई न कोई हमारे भविशे से जुड़ा अर्थ होता है तो आप सचेत्र हैं, समझ के अगर आपको जानकारी रहेगी तो ये आपके लिए लावदायक होगा लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हर एक सपने का कोई न कोई अर्थ होगा क्योंकि सभी सपने भविशे के दर्शन नहीं कराते हैं हमारा वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में जरूर लिखेगा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा वीडियो को अंतर तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद पसंद आने पर इस वीडियो को अपने मित्रों में शेर भी करें अपने मित्रों में जरूर रहा हमें शेर बहुत करें